Welcome to my channel TANUVEGKITCHEN. Tanu kitchen में आज शेयर कर रहे हैं मसाला मटर बनाने की रेसिपी। जब भी मन करे कुछ चटपटा खाने को तो इस सब्जी को बनाइए। इसके लिए सबसे पहले हमने ली है एक कढ़ाई। फ्लेम ऑन करके कढ़ाई को गरम करेंगे। उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल की जगह आप घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा जब अच्छे से क्रैकल हो जाएगा दो पिंच हींग डाल देंगे। आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। दो हरी मिर्ची काट कर रखी हैं, उसको भी इसमें ऐड कर देंगे और एक स्पैचुला से इसको सौटे करेंगे। गोल्डन होने तक इसको भूनना है। अच्छी खुशबू आने लगती है जब ये अच्छे से भुन जाता है। अब इसमें हमने एक प्याज बारीक चॉप करके रखा हुआ है, उसको भी इसमें डाल देंगे और प्याज को भी भूनेंगे। ध्यान रहे ये हमको मीडियम लो फ्लेम पर करना है। जब प्याज अच्छे से भुन जाएगी, गुलाबी हो जाएगी, तब कुछ पानी के छींटे लगाकर उसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हमने लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक। नमक की मात्रा अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे। एक मिनट लो फ्लेम पर मसालों को भी भून लेंगे। अगर आप उबले हुए मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसमें उबला हुआ मटर ऐड कर देंगे। अगर आपने कच्चा मटर का इस्तेमाल किया है तो मटर डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और आधा कप पानी डालकर ढककर इसको पाँच मिनट लो फ्लेम पर पकाएंगे। इस तरह से मटर की बनी हुई सूखी सब्जी का आप पराठे में इस्तेमाल कर सकते हैं, कचौड़ी बना सकते हैं या इसकी चाट बनाकर भी खाई जा सकती है। इसको हमने ढक दिया है, पाँच मिनट बाद चेक करेंगे। मटर का कलर चेंज हो गया है, पानी भी एब्जॉर्ब हो गया है। मिक्स करेंगे। ये सब्जी अब बनकर तैयार है। देखिए कितनी टेस्टी दिख रही है। अब हमने इसमें और टेस्ट बढ़ाने के लिए कटा हुआ हरा धनिया डाल देना है। एक चम्मच आमचूर पाउडर मिक्स कर देंगे। आमचूर आप आधा चम्मच भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। अगर आमचूर नहीं है तो उसकी जगह आप एक नींबू का रस निकाल कर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको एक पोटैटो मैशर से लेकर इस तरह से मैश कर लेना है। इस ड्राई मसाला मटर का इस्तेमाल आप सैंडविच बनाने में भी कर सकते हैं या ऐसे ही पराठे रोटी से खाया जा सकता है। तो आप भी ट्राई करिए इस मसाला मटर को और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलिए। अगर मेरी किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। एक और नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए tanuvegkitchen. Thanks for watching.